Hello friend, welcome to the channel Solution. आज हम बात करने वाले हैं interesting pharmacy fact के अंदर एक और फैक्ट। हालांकि ये बिल्कुल नया नहीं है, आप में से काफ़ी लोग इसके बारे में जानते हैं, लेकिन एग्जैक्टली जानने के बाद भी यूज़ नहीं करते हैं। जब कभी भी हम बात करते हैं syrup या Solution की, तो ऐसे ढक्कन आपको बॉटल के ऊपर रखे हुए मिल जाते हैं। मोस्ट ऑफ द केसेस हम इस ढक्कन को किसी किनारे पर रख के छोड़ देते हैं और इसका यूज़ नहीं करते हैं। फिर कैसे करते हैं हम, ये क्या करते हैं, जब syrup हमको लेना होता है, जब हमको Solution लेना होता है, तो हम रैंडमली कोई भी चम्मच उठाते हैं, उसमें one table spoon, two table spoon, जैसा आपको वो लगता है वैसा आप ले लेते हैं, अगर ये ओटीसी प्रोडक्ट है तो। अदरवाइज हम इसको मेजरमेंट के हिसाब से ले लेते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो साफ-साफ लिखा हुआ है, जो डोज का डायरेक्शन है वो बिल्कुल क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है। एडल्ट के लिए पंद्रह से पैंतालीस एम एल, चाइल्ड जिनकी उम्र सात से चौदह साल है इनको पंद्रह एम एल देना है, और ऐसे बच्चे जिनकी उम्र एक से छह साल है उनको पाँच से दस एम एल देना है, और जो बहुत छोटे बच्चे इन्फेंट हैं उनको अप टू 5 एम एल देना है, यानी कि पाँच एम एल लास्ट लिमिट है उनके लिए। फिर हम कैसे करें, कैसे मेजरमेंट लें इस syrup का कि कैसे एग्जैक्ट डोज उनको मिल सके, क्योंकि अगर आप चम्मच यूज करेंगे, जिसको मैं आपको आगे दिखाऊंगा, तो हर एक चम्मच अलग-अलग होता है। मेरे घर में जो स्पून है वो आपके घर के स्पून से थोड़ा अलग होगा, इवन मेरे घर में ही जितने सारे स्पून है सबका साइज अलग-अलग होगा। फिर ऐसा कैसे बन सकता है, देखिए मैं आपको समझाता हूँ। मेरे घर के ही एक स्पून है, ये बहुत छोटा सा स्पून है, तो अगर आप कहते हैं कि टू टेबल स्पून लेना है तो यहाँ पे कैसे बनेगा। हालांकि Pharmacy में ये चीज़ साफ क्लियर है, टेबल स्पून, आपका शुगर स्पून, हर का अलग-अलग मेजरमेंट है, बट जनरल पब्लिक इसे जानता नहीं। दूसरा स्पून जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं वो थोड़ा बड़ा है, उसके जो खांचे हैं वो थोड़े छोटे हैं, लेकिन कंपेरेटिवली साइज बड़ा है। एक और चम्मच देख लीजिए, इसका जो साइज है वो भी बड़ा है, इसकी जो कैविटी है वो भी बड़ी है। तो ये अलग-अलग साइज के स्पून हैं। मैं भी अगर फार्मासिस्ट होते हुए भी कई बार देखता हूं तो उसमें से स्पून का ही यूज करते हैं। ये देखिए छोटा सा स्पून है, और हम में से काफ़ी सारे लोग, आप मानेंगे या नहीं मानेंगे, इसको ढक्कन को निकालते हैं और चम्मच तो छोड़िए, डायरेक्टली इस बॉटल को गटक जाते हैं। अगर ये नॉर्मल syrup हो तो अंदाज से ले लेते हैं, चाहे वो कफ syrup हो, चाहे वो इस तरह का जो आपका लैक्टुलोज syrup हो, डल्फोलैक है, ये में से कोई भी हो, लेकिन हमको करना वो नहीं चाहिए। आप देख सकते हैं इस बॉटल के ऊपर एक छोटा सा ढक्कन लगा हुआ है, कुछ लोग इसे कैप कहेंगे, बट मैं इसे कहूंगा मेजरिंग कप। इसमें अलग-अलग यूनिट के मार्क लगे हुए हैं। एक साइड से देखिएगा आप, इसमें पाँच एम एल, दस एम एल, पंद्रह एम एल और बीस एम एल की मार्किंग लगी हुई है। और यहाँ पे हमने डोज जब बताया था तो उसमें पाँच एम एल भी है, चालीस एम एल भी है, पैंतालीस एम एल भी है। तो रेस्पेक्टिवली हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। पाँच एम एल डायरेक्ट हो जाएगा, दस एम एल डायरेक्ट हो जाएगा, पंद्रह एम एल भी डायरेक्ट हो जाएगा इंक्लूडिंग ट्वेंटी एम एल। बट हमको अगर चाहिए पैंतालीस एम एल तो ट्वेंटी ट्वेंटी के दो ढक्कन और पाँच एम एल का एक ढक्कन लेकर के देख सकते हैं। इससे क्या होगा, चाहे आप अपनी जगह पे इसे परचेस करें, चाहे मैं इसे अपनी जगह पे परचेस करूं, यानी कि दिल्ली से लेकर के कन्याकुमारी से कलकत्ता हो, बंगाल हो, कोई भी जगह हो जहां पे आप यूज करेंगे तो हर एक ढक्कन पे जो क्वांटिटी है आपको मुझे सेम मिलेगी। चम्मच में तो पॉसिबल नहीं है।
यहाँ पे देखिए, इसे मैं पोर कर रहा हूँ इस कप पे। तो अगर ये मेजरमेंट सही है तो इसे आप इसे ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मेजरमेंट थोड़ा गलत हो गया, ज़्यादा ले लिया, तो इसे आप वापस उस पर डाल सकते हैं। लेकिन क्या ये पॉसिबल है आपके स्पून के साथ, या अगर हम डायरेक्टली इसे निगल कर लें, मुंह में डालकर सीधा गटक जाएं, तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं ना। तो इस तरीके से हम कप का यूज़ करके आपके एग्जैक्ट डोज को यूज़ कर सकते हैं और ऐसा ही करना चाहिए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसको हम नज़रअंदाज कर देते हैं, इवन हम में से कई लोग जो फार्मासिस्ट है वो भी नज़रअंदाज कर देता है, ये ढक्कन को यूज़ नहीं करते हैं, इस कप मेजरमेंट कप को यूज़ नहीं करते हैं, स्पून से यूज़ करते हैं या फिर डायरेक्टली लेते हैं। कृपया ऐसा ना करें। उम्मीद करता हूं कि छोटी सी बात लेकिन आपको इंटरेस्टिंग लगी होगी। Thank you so much for watching this video.